नमस्कार मित्रों, Discovery Classes Jaipur YouTube channel पर मैं पुष्पेंद्र गुर्जर सभी मित्रों का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम इस वीडियो में अध्ययन करेंगे मेवाड़ के इतिहास के बारे में और इतिहास के अंतर्गत जो महाराणा कुंभा की सांस्कृतिक उपलब्धियां थी उनके बारे में अध्ययन करेंगे। और सांस्कृतिक उपलब्धियों में सबसे पहले मैंने स्थापत्य कला, जिसके बारे में विजय स्तंभ का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया, जो मैं आपको वीडियो में पढ़ा चुका हूं, और अब धीरे धीरे करके अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हेडिंग लिखोगे महाराणा कुंभा की सांस्कृतिक उपलब्धियां। किसकी? तो महाराणा महाराणा कुंभा की सांस्कृतिक उपलब्धियां, सांस्कृतिक उपलब्धियां। तो महाराणा कुंभा की सांस्कृतिक उपलब्धियों के बारे में, और इसमें सबसे पहले जिसका अध्ययन करेंगे सांस्कृतिक उपलब्धियों में, तो वो स्थापत्य कला के बारे में। कौन सी कला? स्थापत्य कला के बारे में अध्ययन करेंगे। इसमें हमने स्थापत्य कला में नंबर फर्स्ट पे अध्ययन किया विजय स्तंभ का। विजय स्तंभ का बारे में हम अध्ययन कर चुके हैं। विजय स्तंभ जिसके बारे में हम अध्ययन कर चुके हैं, मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं कि महाराणा कुंभा ने सारंगपुर युद्ध विजय के उपलक्ष्य में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया। जो कब हुआ सारंगपुर युद्ध? तो चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में युद्ध हुआ था सारंगपुर युद्ध। तो सारंगपुर युद्ध विजय के उपलक्ष्य में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया, जो 122 फीट ऊंचा, 30 फीट चौड़ा और 9 मंजिला है। इसका जो वास्तुकार था वो नापा या पूंजा को माना जाता है, और इसके जो लेखक थे वो थे अत्रिपुत्र महेश। राजस्थान की पहली इमारत है विजय स्तंभ, जिस पे डाक टिकट जारी किया गया है। कर्नल जेम्स टॉड ने इसकी तुलना कुतुब मीनार से की है। इसके अलावा फर्ग्यूसन ने इसकी तुलना रोम के टार्जन टावर से की है। तो ये एक बहुत अच्छी इमारत है विजय स्तंभ, जिसका निर्माण किसने करवाया था? तो महाराणा कुंभा के द्वारा करवाया गया, जिसके बारे में हम वीडियो में अध्ययन कर चुके हैं। नंबर दो पे हम अध्ययन करेंगे जैन कीर्ति स्तंभ। कौन सा कीर्ति स्तंभ? जैन कीर्ति स्तंभ। तो ये जैन कीर्ति स्तंभ, इसका निर्माण भी चित्तौड़गढ़ दुले में किया गया है। विजय स्तंभ भी कहां पर है? तो विजय स्तंभ भी चित्तौड़गढ़ किले के अंदर है। और ये जैन कीर्ति स्तंभ का निर्माण भी कहां पे किया गया है? चित्तौड़गढ़ किले के अंतर्गत किया गया है। और ये सात मंजिला इमारत है। जो विजय स्तंभ थी ये नौ मंजिला इमारत है, जबकि जो जैन कीर्ति स्तंभ है ये सात मंजिला इमारत है। और जैनों के जो जो तीर्थंकर थे तो आदि वराह है, यानी आदिनाथ, तो आदिनाथ को समर्पित है। इसको आदिनाथ स्तंभ के नाम से भी जाना जाता है। तो ये किसके लिए? तो जैनों के लिए। कितने मंजिल की इमारत है? तो ये सात मंजिल की इमारत है। और इसका निर्माण जीजा साहब बघेरवाल के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? तो जीजा साहेब बघेरवाल के द्वारा निर्माण, यहां लिख देता हूं मैं, निर्माण जैन धर्मावलंबी धर्मावलंबी कौन था? तो जीजा साहेब बघेरवाल। कौन सा बाल? बघेरवाल। तो ये जीजा साहेब बघेरवाल के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। कितने मंजिल? तो सात मंजिला इमारत है ये, सात मंजिला इमारत है। तो सात मंजिला इमारत है। इसको कौन से? तो जैनों के जो तीर्थंकर के कौन? आदिनाथ, आदिनाथ किसको? तो आदिनाथ को समर्पित है, समर्पित आदिनाथ को समर्पित है। इसे आदिनाथ स्तंभ के नाम से भी जाना जाता है। क्या कहते हैं इसको? आदिनाथ स्तंभ के नाम से भी जाना जाता है। तो आदिनाथ स्तंभ के नाम से भी जाना जाता है, नाम से भी जाना जाता है। तो जाता है, जाना जाता है। और जैन कीर्ति स्तंभ ये कहाँ पर है? तो ये चित्तौड़गढ़ किले में स्थित है। कहाँ पर स्थित है प्यारे दोस्तों? तो ये चित्तौड़गढ़ के किले में स्थित है, चित्तौड़ किले में स्थित है। कौन सा? और विजय स्तंभ भी कहाँ पर, ये भी कहाँ पर है? तो ये चित्तौड़ के किले में स्थित है। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि इसके द्वारा कई किलों का निर्माण किया गया, महलों का निर्माण किया गया, जैसे अचलगढ़ दुर्ग सिरोही, बसंती दुर्ग सिरोही, कुंभलगढ़ दुर्ग राजसमंद, ये कई दुर्ग इसके द्वारा बनवाए गए थे। तो कौन-कौन से दुर्ग बनवाए गए थे, तो मैं यहाँ हेडिंग पे लिख देता हूँ। नेक्स्ट जो अगला नंबर है, तो दुर्गों का निर्माण करवाया गया, तो कौन-कौन से दुर्ग थे? तो नंबर फर्स्ट पे कुंभलगढ़ दुर्ग, कौन सा गढ़? कुंभलगढ़ दुर्ग। तो कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण कहाँ पे करवाया गया था? तो कुंभलगढ़ स्थान कहाँ है? राजसमंद में। तो कुंभलगढ़ दुर्ग राजसमंद। इसके अलावा बसंती बसंती दुर्ग, तो बसंती दुर्ग कहाँ पर है? तो बसंती दुर्ग सिरोही, बसंती दुर्ग सिरोही। इसके अलावा तीसरे नंबर पे अचलगढ़ दुर्ग, कौन सा? अचलगढ़, तो अचलगढ़ दुर्ग। और ये अचलगढ़ दुर्ग का निर्माण कहाँ पर करवाया गया? तो अचलगढ़ दुर्ग भी कहाँ है प्यारे दोस्तों? तो अचलगढ़ दुर्ग भी सिरोही जिले में स्थित है। इसके अलावा यानी कई दुर्गों का निर्माण करवाया गया, अचलगढ़ दुर्ग, बसंती दुर्ग, वैराट दुर्ग, भोमट दुर्ग। और वैराट दुर्ग कहाँ पर है? तो ये बैराठ दुर्ग, तो ये बैराठ दुर्ग कहाँ पर है? तो ये भीलवाड़ा जिले में स्थित है। कौन सा दुर्ग? वैराट दुर्ग बदनौर भीलवाड़ा में। कहाँ पर है ये? तो बदनौर एक जगह है, तो बदनौर, और बदनौर कहाँ है? तो भीलवाड़ा। इसके अलावा एक पांचवें नंबर पर वैराट दुर्ग का, सॉरी वैराट दुर्ग और भोमट दुर्ग का निर्माण करवाया गया। कौन सा? तो भोमट दुर्ग। और ये भोमट दुर्ग कहाँ पर है? तो भोमट दुर्ग का इसने निर्माण करवाया था कहाँ पर? तो बाड़मेर जिले में करवाया। मचान दुर्ग का निर्माण करवाया गया बाड़मेर में, तो भोमट दुर्ग। इसके अलावा छठवें नंबर पे मचान दुर्ग, कौन सा दुर्ग? मचान दुर्ग। और ये मचान दुर्ग का निर्माण भी इसने कहाँ पे करवाया? तो सिरोही जिले में इसके द्वारा निर्माण करवाया गया था। कौन से जिले में? तो मचान दुर्ग बनवाया गया, ये दुर्ग बनवाए गए थे। इसके अलावा जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग था, चित्तौड़गढ़ दुर्ग की मरम्मत करवाई गई थी इसके द्वारा। कौन से दुर्ग की? यहाँ पे लिख देता हूं मैं कौन सा दुर्ग, तो सातवें नंबर पर कौन सा? चित्तौड़गढ़ दुर्ग, चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़ दुर्ग। और चित्तौड़गढ़ दुर्ग का क्या करवाया? तो जीर्णोद्धार करवाया, जीर्णोद्धार करवाया। तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग का इसने जीर्णोद्धार करवाया। जबकि चित्तौड़गढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग का निर्माण चित्रांग मौर्य के द्वारा या चित्रांगद मौर्य के द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा करवाया गया? तो आपको याद रखना है कि इसका निर्माण किसने करवाया था। सेकंड ग्रेड के एग्जाम में पूछा जा चुका है ये चित्रांग या चित्रांगद मौर्य के द्वारा करवाया गया। मौर्य के द्वारा किसका निर्माण करवाया गया था? तो चित्तौड़गढ़ के किले का निर्माण करवाया गया। तो ये अपन को याद रखना था स्थापत्य कला में। इसके अलावा इसके बाद में यानी कहा गया है कि मेवाड़ के चौरासी दुर्गों में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण किसने करवाया था? तो महाराणा कुंभा के द्वारा करवाया गया। कितने दुर्गों का? तो ये बत्तीस दुर्गों का निर्माण करवाया था। तो मेवाड़ में यहां लिख देता हूं मैं कि कवि श्यामल दास के अनुसार, कौन सा दास? श्यामल दास। तो कवि श्यामल दास के अनुसार अनुसार और कवि श्यामल दास ने कौन सी पुस्तक लिखी है? अनुसार चौरासी दुर्गों में से में से कितने दुर्गों का? बत्तीस दुर्गों का निर्माण, बत्तीस दुर्गों का निर्माण किसने करवाया? कुंभा ने करवाया था। यानी मेवाड़ में टोटल कितने दुर्ग हैं? चौरासी दुर्ग हैं, जिनमें से बत्तीस दुर्गों का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? तो महाराणा कुंभा के द्वारा करवाया गया। और ये किसके माध्यम से? तो कवि श्यामल दास। और इसने पुस्तक कौन सी लिखी है? तो वीर विनोद। तो ये वीर विनोद पुस्तक लिखी है। इस पुस्तक के अनुसार, तो कौन सी पुस्तक? तो कवि राजा श्यामल दास के अनुसार वीर विनोद पुस्तक लिखी गई है। उस पुस्तक में बताया गया है कि मेवाड़ के चौरासी दुर्गों में से बत्तीस दुर्गों का या बत्तीस किलों का निर्माण किसने करवाया? महाराणा कुंभा ने करवाया। राजस्थान में स्थापत्य कला का जनक किसको माना जाता है? महाराणा कुंभा को माना जाता है। जबकि मेवाड़ में सबसे ज्यादा दुर्ग किसने बनवाए? महाराणा कुंभा ने बनवाए। और मारवाड़ में सबसे ज्यादा दुर्ग अगर जो बनवाए, और भारत के संदर्भ में अगर पूछ लिया जाए कि भारत में स्थापत्य कला का जनक किसको माना जाता है, तो भारत में स्थापत्य कला का जनक किसको माना जाता है? शाहजहां को माना जाता है। भारत में स्थापत्य कला का जनक माना जाता है। तो ये चीज अपन को याद रखनी है। मैं यहाँ बता भी देता हूँ, चलो नोट कर देता हूँ कि यानी मेवाड़ में, मेवाड़ में सर्वाधिक दुर्ग, सर्वाधिक दुर्गों का निर्माण, तो मेवाड़ में सर्वाधिक दुर्गों का निर्माण किसने करवाया? तो कुंभा ने करवाया। अगर पूछ लिया जाए कि मारवाड़ में, मारवाड़ में सर्वाधिक दुर्गों का निर्माण किसने करवाया, तो यहां पे मालदेव के द्वारा करवाया गया, मालदेव के द्वारा। इसके अलावा यहां से लिख लेता हूं, जगह कम हो जाएगी। यानी राजस्थान में कहां पर, तो राजस्थान में स्थापत्य, स्थापत्य कला का जनक किसको कहा जाता है? तो राजस्थान में स्थापत्य कला का जनक किसको बोलते हैं? तो कुंभा को कहा जाता है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि भारत में, भारत में स्थापत्य कला का जनक किसको कहा जाता है, स्थापत्य कला का जनक, कला का जनक। तो भारत में स्थापत्य कला का जनक किसको कहा जाता है? तो प्यारे दोस्तों, भारत में स्थापत्य कला का जनक शाहजहां को कहा जाता है, शाहजहां। तो भारत में स्थापत्य कला का जनक किसको कहा जाता है? तो भारत में स्थापत्य कला का जनक शाहजहां को कहा जाता है। राजस्थान में स्थापत्य कला का जनक कुंभा को कहा जाता है। मेवाड़ में सबसे ज्यादा किलों का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया और मारवाड़ में सबसे ज्यादा किलों का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? तो वहां पे करवाया गया मालदेव के द्वारा करवाया गया। इसके अलावा महाराणा कुंभा के द्वारा कई मंदिर बनवाए गए, यानी कई मंदिर बनवाए गए। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं महाराणा कुंभा के द्वारा क्या बनवाए गए, तो मंदिरों का निर्माण करवाया गया। तो मंदिर, तो कौन कौन से मंदिर महाराणा कुंभा के द्वारा बनवाए गए? जैसे श्रृंगार चौरी मंदिर, मीरा मंदिर और कुंभ स्वामी मंदिर। कौन कौन से? जैसे मंदिर कौन सा बनवाया, तो मैं सबसे पहले लिख देता हूं कुंभ स्वामी मंदिर, कुंभ स्वामी मंदिर। यानी महाराणा कुंभा ने जहां भी किला बनवाया, लगभग लगभग सभी दुर्गों में कौन से मंदिर का निर्माण करवाया? तो कुंभ स्वामी मंदिर का, चाहे अचलगढ़ दुर्ग हो, चाहे कुंभलगढ़ दुर्ग हो, चाहे चित्तौड़गढ़ का दुर्ग हो, सभी में किसका निर्माण करवाया? तो कुंभ स्वामी मंदिर का निर्माण। तो कुंभ स्वामी मंदिर का निर्माण कहाँ कहाँ करवाया? तो आपको याद रखना है कुंभलगढ़ में, कुंभलगढ़, अचलगढ़, अचलगढ़ और चित्तौड़गढ़। चित्तौड़ के किले में, किले में मंदिर बनवाए। तो यानी कुंभ स्वामी मंदिर का निर्माण कहाँ कहाँ करवाया? अचलगढ़ के दुर्ग में करवाया, इसके अलावा कुंभलगढ़ के दुर्ग में करवाया और चित्तौड़गढ़ के दुर्ग में भी किसका निर्माण करवाया? तो कुंभ स्वामी मंदिर का निर्माण करवाया। इसके अलावा रनकपुर के जैन मंदिरों का निर्माण भी महाराणा कुंभा के समय हुआ था। तो किसके मंदिर? तो दूसरे नंबर पे यहां मैं लिख देता हूं किसके, तो रनकपुर, रनकपुर के जैन मंदिर, जैन मंदिर। तो रनकपुर के जैन मंदिर इसका जो निर्माण करवाया गया था, रनकपुर के जैन मंदिरों का जो निर्माण करवाया गया, ये यानी कुंभा के मंत्री थे जिनका नाम था धरनक सहाय। किसके द्वारा? तो रनकपुर के जैन मंदिरों का निर्माण महाराणा कुंभा के मंत्री धरनक सहाय के द्वारा करवाया गया था। कौन से मंदिर का निर्माण? तो रनकपुर के जैन मंदिर का व्यापारी, एक जैन व्यापारी था धरनक सहाय, धन्ना और रत्ना के द्वारा करवाया गया। तो आपको याद रखना है कि इनका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? तो निर्माण, निर्माण तो मैं यहां लिख देता हूं जैन व्यापारी, जैन व्यापारी एक तो था धन्ना धन्ना के द्वारा इसका करवाया गया था। तो ये जैन व्यापारी धन्ना के द्वारा कौन से मंदिर बनवाए? रनकपुर के जैन मंदिर बनवाए। जो ये किसके लिए? तो यहाँ पे चौदह खंबे हैं इसमें। कितने खंबे हैं? तो खंबे, यानी चौदह खंबों का मंदिर कौन को बोलते हैं? तो रनकपुर के जैन मंदिर को कहा जाता है। इसके अलावा दूसरा मंदिर बनवाया गया जिसका नाम है तीसरे नंबर पे मीरा मंदिर। कौन सा मंदिर? मीरा मंदिर। और ये मीरा मंदिर भी कहाँ पे बनवाया गया? तो चित्तौड़गढ़ में बनवाया गया है। कौन सा मंदिर? तो मीरा मंदिर का निर्माण करवाया गया। इसके अलावा श्रृंगार चंवरी मंदिर भी बनवाया गया था। कौन सा मंदिर? तो ये श्रृंगार चंवरी मंदिर बनवाया गया। तो ये अपन को याद रखने, मीरा मंदिर हो चाहे चौथे नंबर पर कौन है? श्रृंगार श्रृंगार चंवरी मंदिर, चंवरी मंदिर। और ये जो श्रृंगार चंवरी मंदिर है ये भी कहाँ पर है? तो ये भी चित्तौड़गढ़ में है। तो श्रृंगार चंवरी मंदिर ये यानी महाराणा कुंभा की एक पुत्री थी रमाबाई, और वो विदुषी महिला थी, उसके द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। तो याद रखना है किसके द्वारा? तो ये कुंभा की पुत्री, कुंभा की पुत्री पुत्री रमाबाई के द्वारा, रमाबाई, तो रमाबाई के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। तो किसके द्वारा? तो महाराणा कुंभा की पुत्री रमाबाई के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। इसके अलावा महाराणा कुंभा के द्वारा, यानी महाराणा कुंभा एक खुद बीना वादक था, एक लेखक भी था, तो इसके द्वारा कई पुस्तक लिखी गई। किसके द्वारा? तो महाराणा कुंभा के द्वारा। तो पुस्तक कौन कौन सी पुस्तकें लिखी गई? तो ये अपन को याद रखना है कि महाराणा कुंभा के द्वारा कौन कौन सी पुस्तकों का निर्माण करवाया गया। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, कुंभा क्या था? तो वीणा वादक था, वीणा वादक, तो ये वीणा वादक था। इसके अलावा इसके द्वारा कई पुस्तक जैसे वास्तु मंजरी है, वास्तु मंजरी, इसके अलावा कई टीकाएं इसके द्वारा लिखी गई है महाराणा कुंभा के द्वारा। तो वास्तु मंजरी इसके द्वारा पुस्तक लिखी गई, और जो टीकाएं इसके द्वारा जो लिखी गई थी तो संगीत सुधा, संगीत मीमांसा, संगीत रत्नाकर, कौन कौन सी? तो पुस्तक संगीत सुधा, संगीत सुधा, इसके अलावा संगीत रत्नाकर, रत्नाकर, इसके अलावा चंडी शतक, चंडी शतक, चंडी शतक, सूढ़ प्रबंध, सूढ़ प्रबंध। इसके अलावा कामराज रतीसा, कामराज रतीसा। तो ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो महाराणा कुंभा के द्वारा कई पुस्तक लिखी गई। कौन कौन सी? तो संगीत राज, संगीत सुधा, संगीत मीमांसा, कामराज रतीसा और कामराज रतीसा, सूढ़ प्रबंध है। तो संगीत सुधा, संगीत रत्नाकर, चंडी शतक, सूढ़ प्रबंध, कामराज रतीसा, ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो ये महाराणा कुंभा के द्वारा लिखी गई। इसके अलावा इसका जो दरबारी कवि था महाराणा कुंभा का, तो यहाँ लिख देता हूं मैं, कुंभा का, कुंभा का दरबारी कवि। तो प्यारे दोस्तों, महाराणा कुंभा का दरबारी कवि कौन था? तो वो था कान्ह व्यास। कौन था? और कान्ह व्यास इसका दरबारी कवि था। और कान्हड़ व्यास ने इसने पुस्तक लिखी। तो इसने पुस्तक कौन सी लिखी? तो इसने लिखी एक लिंग महात्म्य, एक लिंग, एक लिंग महात्म्य, महात्म्य। तो एक लिंग महात्म्य पुस्तक किसने लिखी है? तो इसके जो दरबारी कवि थे कान्ह व्यास ने, यानी ये एकमात्र इतिहास का दरबारी कवि था जो वैतनिक था, इसका वेतन फिक्स था। बाकी इतिहास में जितने भी दरबारी कवि हुए उनको क्या है कि उनकी कविता के ऊपर दिया जाता था, चाहे बोले कि कविता जैसे लिख दे तो उसके बाद सोने की मोहर दे दी, किसी कुछ भी दे दिया महाराज ने खुश होकर। लेकिन जो कान्हा व्यास था, ये कान्हड़ व्यास एक लिंग महात्म्य पुस्तक लिखी है, ये यानी राजस्थान का या मैं कहूँ मेवाड़ का एकमात्र वैतनिक कवि था। इसके अलावा कई यानी महल, इसका जो कुंभलगढ़ का दुर्ग का जो वास्तुकार था वो था मंडन। तो मंडन ने रूप मंडन काफी पुस्तक लिखी है, प्रासाद मंडन, रूप मंडन। तो ये मैं यहाँ लिख देता हूँ अगला, ये तो कान्हा व्यास हो गया। और दो नंबर पर कौन था? तो मंडन, मंडन। और ये मंडन कौन था? तो आपको याद रखना है कि ये कुंभलगढ़ दुर्ग का वास्तुकार था। और इसने पुस्तक क्या लिखी? तो पुस्तक तो कुंभलगढ़ इसने कौन सी लिखी? तो एक तो प्रासाद मंडन, प्रासाद मंडन, प्रासाद मंडन पुस्तक लिखी। इसके अलावा इसके द्वारा कौन सी लिखी गई? प्रासाद मंडन। इसके अलावा रूप मंडन, प्रासाद मंडन, रूप मंडन, ये सब किसकी पुस्तक है? तो ये यानी मंडन की पुस्तक है। तो प्रासाद मंडन, रूप मंडन आदि पुस्तकें किसके द्वारा लिखी गई? इसके अलावा वैद मंडन, सुकुन मंडन, कोदंड मंडन, वास्तु मंडन। तो ये सब पुस्तक याद रखनी है। वास्तु मंडन, वास्तु मंडन, वास्तु मंडन, वैध मंडन, वैध मंडन, इसके अलावा कोदंड मंडन, कोदंड मंडन, ये किसकी पुस्तक है? तो ये यानी मंडन की पुस्तक है। इसके अलावा एक दूसरा था जो इसका भाई था और एक गोविंद इसका पुत्र भी था मंडन का। तो मंडन का जो पुत्र था गोविंद, उसने भी यानी कई पुस्तकें लिखी थी, जैसे कलानिधि, उद्वार धोरणी, द्वार दीपिका। तो ये कौन था? यहाँ मैं लिख देता हूँ तीसरे नंबर पे। अगला कौन था? तो गोविंद इसका था। कौन था? गोविंद। ये कुंभा का पुत्र था और इसने कौन कौन सी पुस्तक लिखी? तो कलानिधि, क्या लिखी? कलानिधि, कलानिधि, उद्वार, उद्वार धोरणी, उद्वार धोरणी, कलानिधि, उद्वार धोरणी। इसके अलावा द्वार दीपिका, क्या लिखी? तो द्वार दीपिका। तो कलानिधि, उद्वार धोरणी और द्वार दीपिका। इसके अलावा एक मंडन का भाई था तो जिसका नाम था नाथा, और नाथा ने कौन सी लिखी? तो वास्तु मंजरी लिखी। तो अगला कौन था? यहां लिख देता हूं मैं चौथे नंबर पे, यानी मंडन का भाई, और इसका नाम क्या था? तो नाथा। और नाथा ने कौन सी लिखी? तो वास्तु मंजरी। कौन सी पुस्तक लिखी? तो वास्तु मंजरी पुस्तक लिखी। तो ये थी महाराणा कुंभा के संदर्भ में, और आपको ये बहुत अच्छी लगी होगी, याद भी हो गई हो। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इसके अतिरिक्त मैं इसी में बता देता हूँ कि महाराणा कुंभा के द्वारा यानी कई उपलब्धियां धारण की गई थी, और महाराणा कुंभा की जो उपलब्धियां थी तो वो कौन-कौन सी उपलब्धियां थी, यानी सॉरी उपाधियां। तो महाराणा कुंभा की जो उपाधियां थी तो जैसे हाल गुरु, चाप गुरु, दान गुरु, छाप गुरु, अभिनव भरताचार्य, रानो रासो है, हिंदू सुल्तान आदि कई उपाधियां, यानी तेरह उपाधियां धारण की थी महाराणा कुंभा ने। तो यहां लिखूंगा मैं महाराणा कुंभा की उपाधियां। तो इसके द्वारा कौन-कौन सी उपाधियां धारण की गई थी तो आपको याद रखना है। एक तो थी अभिनव, अभिनव भरता, भरताचार्य, तो अभिनव भरताचार्य। इसके अलावा रानो रासो, अभिनव भरताचार्य, रानो रासो, हाल गुरु, हाल गुरु, हाल गुरु। नेक्स्ट थी चाप गुरु, हाल गुरु, चाप गुरु, छाप गुरु, हाल गुरु, चाप गुरु, छाप गुरु, इसके अलावा दान गुरु, दान गुरु, इसके अलावा निसक राज का, निसक राज है। तो हाल गुरु, चाप गुरु, छान, छाप गुरु, परम भागवत आदि वराह है, हिंदू सुल्तान। तो ये बहुत सारी उपाधियां थी। परम भागवत, परम भागवत, इसके अलावा आदि वराह है, परम भागवत, आदि वराह है, और क्या नाम था? तो हिंदू सुल्तान। क्या थी? तो हिंदू, हिंदू सुल्तान। ये यानी बहुत सी उपलब्धियां प्राप्त थी किसको? महाराणा कुंभा को। जैसे छाप गुरु पढ़ी तो ये क्या छापा मार युद्ध प्रणाली में कुशल था। चाप गुरु तो यानी धनुष विद्या सिखाने में कुशल था। हाल गुरु यानी पहाड़ी किलों में, यानी पहाड़ों में युद्ध लड़ने में परफेक्ट था, तो इसको हाल गुरु दी गई। दान गुरु तो दान देता था, तो इसलिए दान गुरु कहा जाता है। अभिनव भरताचार्य ये संगीत में कुशल था, संगीत की ज्ञान था इसको, इसलिए इसको अभिनव भरताचार्य। और चाप गुरु रानो रासो यानी सभी शासकों के द्वारा दी गई थी श्रेष्ठ शासक होने के कारण। तो ये थी महाराणा कुंभा की उपलब्धियां। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी और सभी मित्रों के लिए काफ़ी लाभदायक होगी। तो जो भी मित्र चैनल पर पहली बार जुड़े तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।